है कि आज का कारेकम पुर्य शस्त्र बिदिषे और सास्टर प्रमाण के साथ होने वाला और कौन सी कारेपंचक में करने हैं और कौन से नहीं करने हैं क्यों नहीं करने हैं सारी सास्त्र बातें आज की कारक्रम में प्रमान के साथ आपको देने वाला आगे बढ़े इससे पहले एक निवेदन भी रहेगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बैल आइकन प्रेस करने हैं ताकि समय समय पर आपको हमारे अध्यात जोतीस रत रुद्राक्स वास करते हैं चर्चा को सुरूब देखे पंचक क्या है पंचक में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्या उसका उपाई हो सकता है अगर हमें करना पड़ रहा है इन सभी बातों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे पहले समझ लेते हैं पंचक है क्या वैसे आप मैंसे बहुत सारे लोग पंचक को तो समझते हैं और जानते भी हैं, बस ये उनके मने में संदे बना रहता है कि कौन सा काम करना या नहीं करना है, गिंती के पाँच काम हैं जिनको विशेश रूप से पंचक में नहीं करना है, और बाकी जो ज्यान देने वाले आपको दे रहे हैं, आपने जो सुना है ना भी तक पंचक के बारे में, कि घर में नहीं जाना है पंचक में, किराये का कमरा नहीं बदलना है पंचक में, कपड़े नहीं पहन सकते, नहीं खरीज सकते, और कुछ लोग पहनने के लिए मना कर दाएंगे, वस्तराभुशन नहीं खरीजने, और पही सारी चीजों के लिए गाड़ी के मोड़ तुमें बता रहा होगा कि पंचक हो बद्रा हो तो गाड़ी ना खरी दे और मुझे लगता है हजारों चैनलों पर यही जानकारी दी जा रही है और जिसका कोई आधार है ही नहीं मैं आपको बड़ा स्पष्ट आज बता देता हूँ यहाँ पर क्या क्या कारे है जो पंचक में नहीं होगा है पहला यहाँ पर है बड़ मैं संच्रत में समझाता हूँ पांच नक्षत रहे हैं जब कुम्ब और मीन रासी पर चंद्रमा संचरण करते हैं धनिश्टा से वह नक जो हैं कि अब हम सबसे पहले हैं यह करना कॉन कौन कौन से काम है जो करना है लेकिन हम्हों पहले यह समझ लेते हैं क्योंकि नक्ष्चत्रोंltry जो बनक्षचत्र बनक्षट्रक्रण की अध्याएं मेरे आपको यहां पर बता रहा हूं फिर से देखिए इसमें धनिष्टर जो नक्षट्र है और शद्मिशा जो नक्षट्र यह दोनों ही चरसंघ्यक नक्षध्र जो की बहुत सारे ऐसे काम जो चलती वाले काम है जो चलने के लिए काम के जाते हैं उसमें यह मूर्त के अंदर विसिस रूप से लिया जाता है अब बताओ पूर्वा भाद्रपत है इसको छोड़ दें तो हर किसी मूर्थ में लगभग लगभग आता ही है क्योंकि पूर्वा भाद्रपत को अधी करना उन चीजिजों के लिए इसको अच्छा लेकिन आगर हम जैसे की चरनक्षतर की बात करें हमें यात्रा करनी है कि वहांन खरीदने हैं, उनके लिए तो चर्णक्षत्र अच्छा और उसके बाद है इस्तिर और म槇त्र नक्षत्र जैसे कि रेवतिय है, म槇त्र नक्षत्रे में आता है लगभग जितने भी स्तिर कारे हैं गर बनाना हो गया, भूमी में पूजन हो गया, वास्तु का पूजन हो गया या फिर ग्रह प्रवेश हो गया इन सब में मैत्र नक्षत्र को लिया जाता है और मिर्दु नक्षत्र को भी लिया जाता है जब कि उत्रा फालगुनी इसमें आ रहा है जो कि इस तर नक्षत्र के अंदर आता है जकी नक्षत्र है न और उत्रा फालगुनी करें और आगर हम इन नक्षत्रों को वहाँ पर mention कर रहे हैं फिर पंचक को कैसे मना कर रहे हैं हम लोग तो इसलिए ये प्रमान नहीं है ये मिथक बाते हैं सुनी-सुनी बाते हैं हमने देख लिया कोई वहान खरीदने की वीडियों बता रहा है कि हाँ जी पंचक और बड़े आच्छे-खासे सब्सक्राइब रहे हैं अच्छे-खासे विवर जिंद में जुड़े हैं लेकिन वो सारे लोग ब्रहमित हो रहे हैं इसलिए यूटूब पर जिनकी भी आप जानकारी देते हैं देखते हैं उनको कम-से-कम आपको ये दियान में रहे कि हमें प्रमानिक ज सकते हैं सगा ही कड़ सकते हैं वह कहा है कि पंचग में नहीं कड़ सकते हैं तो दोनों बात एक साथ में कैसे हो सकती है इसलिए सास्त्र प्रमप्रा शास्त्र प्रमार यहां पर सबस्ट सास्त्र कह रहा है आप इसमें कड़ सकते हैं अब आते हैं पॉइंट पर थोड़ा विल सफ्ondere होजाती है और 10 सफकार की बात आतीड तब पंचक प्रारंब हो जाते तो दासफकार नहीं कड़ते है और 10 सफकार करना होता है तो उसका भी पंचक शांती कर वाई जाती है ठीकना वह पॉतले बनाकर वो अलग विदाने स्वम चर्चा भी नहीं करेंगे फिर दूसरा है चार पाई आदी का निर्माण अब आज कल चार पाई तो निर्माण होती ने लेकिन फिर भी आप जो लकड़ी से बनने वाले जैसे बैड हैं यह सोपे हैं तो अगर आपको लगता है तो आप उस च कुछी जो को छोड़ सकते हैं ठीक होगे ना तीसरा है दक्षण दिसा की यात्रा अभी राहुकाल राहुकाल जो जोड़के रखते हैं इसके लिए मैं आपको बता दो कई लोगों तो राहुकाल का अल्ला बना रखता है कुछ भी काम हो उसमें लगन देखना नहीं क्योंक दक्षण दिसा की यात्रा पंचक में नहीं करना है इस बात को आपको ध्यान रखना है क्योंकि यम की दिसा दक्षण होती है इसलिए आप दक्षण दिसा की यात्रा ना करें अब बात आती है त्रण और घास मानलो एक यह साला बनाना है तो उसके रहे हमें त्रण एकत्र क लेंटर डालते हैं उसको पंचक में नहीं डालना चाहिए यह पांच काम हैं जो पंचक में नहीं करने चाहिए बागी कपड़े खरीदना वस्तराबुस्ण करीदना सारे काम आप गाड़ी खरीदना सब पंचक में कर सकते हैं यह मैं नहीं सास्त्र का प्रमाण है इसलिए बेज जग कीजिए और आपको ऐसी चैनलों पर ऐसा ज्यान मिलता है उसको ना देख नक्षत्रों से चलता है आप उनकी जानकारी रखें और उनके बारे में समझें ताकि आपको आपका ज्यान वर्दन भी होगा और आप ब्रह्म से भी दूर रहें